नमस्कार, Education India पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। अभी हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं जो MP Vyapam द्वारा सब इंजीनियर के पदों पर वैकेंसी निकाली गई है, इसके बारे में। अगर आपने भी सिविल इंजीनियरिंग की है तो इस भर्ती में आप आवेदन कर सकते हैं। आपकी उम्र 18 से 40 वर्ष के बीच में हो सकती है। इसके साथ ही आपको बता दें ये बम्पर वैकेंसी है जिसमें कुल मिलाकर 2500 से भी ज़्यादा पद है। वीडियो में आगे बढ़ेंगे और आपको प्रोसेस समझाएंगे कि कैसे आपको फॉर्म भरना है, लेकिन उससे पहले आपसे छोटी सी गुजारिश है कि आप वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। साथ ही ऐसे वीडियोस देखने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें। अब आइए वीडियो में आगे बढ़ेंगे और आपको पूरा प्रोसेस समझाएंगे कि आपको फॉर्म कैसे भरना है। तो फॉर्म भरने के लिए आपको गूगल क्रोम या फिर अन्य कोई ब्राउजर ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है Education India live dot com. आपको क्या टाइप करना है? आपको टाइप करना है Education India live dot com. ये जो वेबसाइट ऊपर आ रही है इस वेबसाइट को आपको ओपन कर लेना है और इस वेबसाइट को ओपन करने के बाद यहीं पर आपको एक पोस्ट देखने को मिल जाएगी जिसमें हमने notification, form, syllabus, age limit सबके बारे में बात की है। तो आप अपने सामने देख सकते हैं MPPEB Sub Engineer Recruitment 2022 और यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई। इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा जो कि कुछ इस प्रकार से होगा। यहाँ पर आपको पूरी डिटेल सही से पढ़ लेनी है क्योंकि हर एक डिटेल आपके लिए काम की है। वहीं यहाँ पर जो लिंक देखने को मिल रहा है ऑफिशियल वेबसाइट का, इस लिंक पर आपको क्लिक कर देना है। इस लिंक पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपके सामने ये पेज जो है ओपन हो जाएगा जो कि हमने डायरेक्ट लिंक दे रखा है। तो इस प्रकार से पेज ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, ये जो यहाँ पर लिंक देखने को मिल रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर मैं घोषणा करता हूँ या करती हूँ कि मेरे द्वारा नियम पुस्तिका में दी गई समस्त जानकारियाँ एवं शर्तों को भलीभांति पढ़ व समझ लिया गया है। इस पर राइट टिक करने के बाद आपको कंटिन्यू कर लेना है और कंटिन्यू करने के बाद आप यहाँ पर सामान्य पंजीकरण क्रमांक और जन्म तिथि का ऑप्शन देख पाएंगे। अगर आपने पहले कभी MP Vyapam के अंदर किसी भी भर्ती के लिए रजिस्ट्रेशन किया है तो आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना, आपके पास मैसेज या फिर मेल होगा तो वो डिटेल यहाँ पर आपको भर देनी है। और अगर आप पहली बार MPPEB में यहाँ पर फॉर्म भर रहे हैं तो आपको क्या करना है, प्रोफाइल रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। प्रोफाइल रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्या आपके पास पूर्व में पंजीकृत प्रोफाइल आईडी है, इस पर आपको नहीं करना है और आगे हमारे सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा जिसमें आपको मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी डालनी है और उसके बाद आपको यहाँ पर एक कैप्चा दिखेगा, उसको यहाँ पर लिख देना है और ओटीपी प्राप्त करें पर आप क्लिक करेंगे। ओटीपी आपके ईमेल आईडी पर भेजी जाएगी तो वहाँ से आप ओटीपी प्राप्त कर लेंगे और यहाँ पर डाल देंगे, ओटीपी सत्यापन करेंगे और आप आगे बढ़ जाएंगे। फिर दोस्तों आपको वापस से उसी पेज पर आ जाना है, लेकिन इस बार यहाँ पर क्या आपके पास पूर्व में पंजीकृत प्रोफाइल आईडी है तो यहाँ पर आपको हाँ करना है। ऐसे में हम एक प्रॉब्लम फेस कर पा रहे हैं इस वेबसाइट पर कि आपके ईमेल आईडी पर या मोबाइल नंबर पर कोई भी रजिस्ट्रेशन नंबर या पासवर्ड नहीं भेजा जाता है। तो ऐसे में आप क्या करेंगे, फॉरगॉट वाले ऑप्शन पर जाएंगे, फॉरगॉट पासवर्ड करेंगे तो कुछ ही देर में 10-15 मिनट के अंदर आपके ईमेल आईडी पर रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड भेज दिए जाएंगे। तो इस प्रकार से आप ये रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड पा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको इस पेज पर आना है, अपने सामान्य पंजीकरण क्रमांक या रजिस्ट्रेशन नंबर और प्रोफाइल पासवर्ड और कैप्चा डालते हुए लॉगिन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों लॉगिन पर क्लिक करने के बाद आप अगले ऑप्शन पर आ जाएंगे जिसमें आपसे पूछा जाएगा क्या आपके पास आधार क्रमांक है। अगर आपके पास आधार नंबर है तो आप हाँ करेंगे, अन्यथा आप ना का चयन कर लेंगे। तो यहाँ पर हम हाँ का चयन कर लेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं ई के वाई सी या ओ टी पी द्वारा सत्यापन या फिर ई के वाई सी बायोमेट्रिक द्वारा सत्यापन। तो आप ओ टी पी द्वारा सत्यापन पर क्लिक करेंगे और आगे बढ़ाए पर क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर दोस्तों आपसे आपका आधार नंबर जो कि मांगा जा रहा है तो आप अपने आधार नंबर यहाँ पर डाल देंगे और जनरेट ई के वाई सी ओ टी पी पर क्लिक करेंगे। इससे क्या होगा कि जो आपके पास मोबाइल नंबर आधार कार्ड से लिंक्ड मोबाइल नंबर की बात कर रहे हैं उस पर एक ओ टी पी भेजा जाएगा जिसे आपको डालकर आगे बढ़ना है और ओ टी पी आप सत्यापन करेंगे। दोस्तों गेट डिटेल्स पर आप क्लिक करेंगे ओ टी पी भरने के बाद और आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर क्या-क्या फिल करना है। सबसे पहले आप अपना नाम यहाँ फिल करेंगे, फिर उपनाम यहाँ फिल कर लेंगे, फिर आप पिता या पति का नाम, फिर माता का नाम, फिर आप अपनी यहाँ पर जन्म तिथि को फिल करेंगे। दोस्तों यहाँ पर आप जन्म तिथि को भी फिल कर लेंगे और आगे की ओर चलेंगे। क्या आप मध्य प्रदेश के मूल निवासी है? अगर आप मूल निवासी है तो हाँ करिएगा, अन्यथा आप यहाँ नहीं कर लेंगे। फिर अपना लिंग यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे, यानी जेंडर सेलेक्ट कर लेंगे। श्रेणी जो भी है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे, अनरिजर्व है, S C, S T, O B C, कौन सी श्रेणी है। उसके बाद अगर आप ई डब्ल्यू एस में आते हैं तो आप हाँ कर लेंगे, अन्यथा नो कर लेंगे। ये अनारक्षित वालों के लिए, तो आप अनारक्षित पर करने के बाद आप आगे बढ़ पाएंगे। वहीं उच्च शैक्षिक जो योग्यता है वो आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेनी है।
कि यहाँ पर जो आपके पास हाईएस्ट क्वालिफिकेशन है वो कितनी है, ग्रेजुएशन है या फिर यहाँ पर कोई डिप्लोमा है, आपको यहाँ से बताना है। निवास का क्षेत्र अर्बन है या रूरल यानी कि ग्रामीण है या शहरी, आपको बता देना है। और यहाँ पर क्या आवेदक विकलांग है, अगर आप पीडब्ल्यूबीडी सेक्शन में आते हैं, पीडब्ल्यूबीडी जो यहाँ पर एक कैटेगरी है उसमें आते हैं तो आप यस करेंगे, अन्यथा आप यहाँ से नहीं कर लेंगे। 40% यहाँ पर आप देख लीजिएगा और विकलांगता का प्रकार यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके साथ ही यहाँ पर आगे कुछ और डिसेबिलिटीज़ दी गई है तो वो भी आप देख लीजिएगा। फिर आपको आगे चलना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं वैवाहिक जो विवरण है वो आपको बताना है। क्या आप विवाहित हैं तो हाँ या ना कर लेंगे। उसके बाद अगर आप हाँ हैं तो आपके विवाह की तिथि बतानी है। उसके साथ ही जीवित बच्चों की संख्या कितनी है, अंतिम बच्चे की जो जन्म तिथि है वो कितनी है, इसके साथ ही क्या अंतिम बच्चे जुड़वा है ये भी आपको बताना है, अन्यथा आप नहीं कर लेंगे और आगे चलेंगे। पत्र व्यवहार के लिए वर्तमान पता आपको पता यहाँ से दे देना है। राज्य अपना सेलेक्ट कर लेना अगर आप मूल निवास नहीं है तो। इसके साथ ही यहाँ पर आपके जो मोबाइल नंबर है वो दिखाए जाएंगे, ईमेल आईडी भी यहाँ पर दिखाई जाएगी। फिर दोस्तों यहाँ पर हम आगे की ओर चलेंगे और यहाँ पर कुछ दस्तावेज यहाँ पर मांगे गए हैं। परीक्षा कक्ष में प्रस्तुत किए जाने वाला फोटो युक्त यहाँ पर पहचान पत्र आपको देना है। इसके साथ ही पहचान पत्र क्रमांक और इसके साथ ही यहाँ पर बायोमेट्रिक परीक्षण का परीक्षण का विवरण देना है। क्या आप क्या आपको फिंगर बायोमेट्रिक परीक्षण में कोई समस्या है? अगर है तो आप हाँ करेंगे, अन्यथा आप नहीं कर लेंगे। और अगर है तो यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम्स दी गई है, उनमें से किसी एक को सेलेक्ट कर सकते हैं। क्या आप अपने बैंक खाते का विवरण देना चाहते हैं? ये ज़रूरी नहीं है कि आप दे ही दे, तो आप नो भी कर सकते हैं। और यहाँ पर घोषणा पत्र पर आप यहाँ पर राइट कर लेंगे और पंजीकृत कर लेंगे। फिर दोस्तों अगले सेक्शन में यहाँ पर कृपया सभी दस्तावेज संलग्न करें का एक ऑप्शन आएगा, जिसमें सबसे पहले आपको यहाँ पर कृपया दिए गए दस्तावेज का प्रिंट लेकर दिए गए बॉक्स में अपनी नवीनतम फोटो चिपकाए एवं हस्ताक्षर तथा हस्तलिखित टेक्स्ट लिखें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से जो जानकारी है वो दी गई है। तो यहाँ पर क्या करना है कि click here to download template आप क्लिक करेंगे। जैसे दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर अपना फोटो चिपकाना है, यहाँ पर हस्ताक्षर कर लेना है। इसके साथ ही जो जानकारी यहाँ पर दी गई है वो आप यहाँ पर लिख देंगे और लिखने के बाद आप क्या करेंगे, यहाँ इसका एक फ़ोटो लेंगे, जेवीजी ये फोटो लेंगे या फिर स्कैन कर लेंगे। और स्कैन करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर आना है और चूज फाइल पर क्लिक करके आपको इसे अपलोड कर लेना है। फिर आपको यहाँ पर अपना फोटो लगाना है। इसके साथ ही यहाँ पर जो सिग्नेचर है वो है और हैंड रिटन टेक्स्ट है, और यहाँ पर आपको कुछ लगाना नहीं है। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ राइट, राइट और राइट कर देना है। फिर आपको नीचे आना है, जन्मतिथि प्रमाण पत्र हेतु संलग्न अंक सूची। आप क्या करेंगे, 12वीं की, 10वीं की, 8वीं की मार्कशीट अपलोड करेंगे। इसके साथ ही यहाँ पर अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति या फिर यहाँ पर अगर आप ओबीसी से बिलोंग करते हो तो आप यहाँ पर अपना कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करेंगे। और अगर आप दिव्यांग हैं तो यहाँ पर चूज फाइल का ऑप्शन आएगा। इसके साथ ही यहाँ पर चुने गए ऑप्शन के अनुसार शासकीय चिकित्सक द्वारा जारी किया गया प्रमाण पत्र, तो यहाँ पर जो फिंगरप्रिंट वाला ऑप्शन था उनके लिए यहाँ पर अपलोड डॉक्टर सर्टिफिकेट का यहाँ पर देखने को मिल रहा है। ये सारी जानकारी आप फिल करेंगे और सबमिट डिटेल पर क्लिक कर देंगे। फिर दोस्तों वापस से आपको इस पेज पर आ जाना है और वापस से उसी ऑप्शन पर क्लिक करना है और इस बार भी यहाँ पर राइट टिक करते हुए कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है और आपको अपनी जो सामान्य पंजीकरण क्रमांक यानी रजिस्ट्रेशन नंबर मिले हैं वो डालने हैं और जन्म तिथि आपको डाल देनी है। जैसा कि आपने प्रोफाइल क्रिएट कर ली है उसमें जन्म तिथि भी डाल दी है। उसके बाद यहाँ पर कैप्चा फिल करेंगे, सत्यापित कर आप आगे बढ़ाएंगे। दोस्तों जैसे आप आगे बढ़ेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का ऑप्शन आगे आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको पूरी प्रोफाइल दिखाई जाएगी, जो भी आपने अभी तक इन्फॉर्मेशन भरी है वो पूरी इन्फॉर्मेशन दिखेगी। उसके बाद दोस्तों आपको आगे बढ़ाए के ऑप्शन पर यहाँ क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों क्या है, आपसे कुछ इन्फॉर्मेशन पूछी जाएगी। वो इन्फॉर्मेशन क्या-क्या होगी, तो सबसे पहले आपको यहाँ से क्लास सेलेक्ट कर लेनी है। अगर आप भूतपूर्व सैनिक है या फिर दिव्यांग है या बिना वर्ग, ऐसे में आप यहाँ पर बिना वर्ग का जो ऑप्शन है इसे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। यदि आप भूतपूर्व सैनिक हैं तो की गई सेवा की अवधि आपको यहाँ बतानी है। अगर आप होम गार्ड है तो आप हाँ करेंगे और यहाँ पर यदि, यदि हाँ है तो आप राष्ट्रीय छात्र सेना में की गई सेवा की अवधि यहाँ पर आप बताएंगे, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। क्या आप एक एक उन्नीस सौ तिरसठ के बाद राष्ट्रीय छात्र सेना में पूर्णकालिक कैडेट अनुदे-, अनुदेशक के रूप में भर्ती किए गए हैं? अगर आप हाँ करेंगे तो आपको यहाँ पर डिटेल भरनी है। इसके बाद क्या आप मध्य प्रदेश शासन के अधीन जो छंटनी शुदा कर्मचारी हैं तो आप हाँ करेंगे, अन्यथा आप ना कर लेंगे। और यहाँ पर आपको अवधि बता देनी है अगर आप हाँ करेंगे तो। क्या आप विधवा, परित्यक्ता या फिर तलाकशुदा है हैं तो हाँ करेंगे, अन्यथा आप नो कर लेंगे। और यहाँ पर क्या आप आदिम जाति, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति एवं पिछड़ा वर्ग कल्याण की कल्याण विभाग की अंतर्जातीय विवाह प्रोत्साहन योजना में पुरस्कृत है तो आप हाँ करेंगे, अन्यथा आप नो कर लेंगे। और अगर आप यहाँ पर विक्रम पुरस्कार से सम्मानित खिलाड़ी है तो आप हाँ करेंगे। इसके साथ ही क्या आप संविदा कर्मी हैं तो यहाँ पर हाँ कर लेंगे। फिर आपको यहाँ पर क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर आप नीचे की ओर आएंगे और यहाँ पर एक और जो जानकारी यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, तो इसमें भी आप यहाँ पर देख लीजिएगा अपने अनुसार हाँ या ना कर लीजिएगा। उसके बाद आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर है तकनीकी प्रश्न पत्र का विवरण। तो आपको कौन सा सब्जेक्ट यहाँ से सिलेक्ट करना है तो आप यहाँ से सब्जेक्ट को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद click here to select preference पर आप क्लिक कर देंगे। उसके बाद आगे आएंगे तो यहाँ पर नियुक्ति हेतु पदों की प्राथमिकता का चयन करेंगे। सबसे पहले कौन से पद पर आपको यहाँ पर बिल्कुल भर्ती देनी है तो आप हाँ करेंगे। उसके बाद अपने पद को चुने, यहाँ से आप राइट करेंगे तो इधर आपका पद यहाँ पर दिखा दिया जाएगा। तो जिस भी पद को आप सेलेक्ट करना चाहते हैं यहाँ पर सारे पद दिए गए हैं, उनमें से आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। और आप ध्यान रखिएगा जिसको आप पहले प्रेफरेंस देना चाहते हैं उस पर आप पहले टिक करिएगा। हाँ पहले भले ही कर सकते हैं लेकिन आपको टिक उसी को पहले करना है जिसको आप पहले प्रेफरेंस देना चाहते हैं। हालांकि उसके बाद भी यहाँ पर एक प्रेफरेंस देखने को मिलेगी, यहाँ पर सारी प्रेफरेंस भी आ जाएगी, उसको आप ऊपर नीचे कर सकते हैं इस और इस बटन का उपयोग करके। फिर आपको आगे बढ़ना है और आगे बढ़ने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख पाएंगे तो मध्य प्रदेश राज्य के रोजगार कार्यालय में जीवित पंजीयन है अथवा नहीं, तो आपको यहाँ पर हाँ ही करना है, नहीं से नहीं होगा। तो अगर आपने रोजगार कार्यालय के अंदर पंजीयन नहीं कराया तो आप करवा सकते हैं। फिर पंजीयन का क्रमांक और पंजीयन का जिला भरना है। इसके साथ ही यहाँ पर आपको हाँ कर लेना है कि बिल्कुल मैंने पूरी जो डिटेल है वो पढ़ ली है, सारी की सारी अर्हताओं को हमने पढ़ लिया है, शैक्षणिक अर्हता को पढ़ लिया है। उसके बाद आपको यहाँ हाँ कर लेना है। फिर आप एग्जाम सिटी प्रेफरेंस के ऑप्शन पर आएंगे तो यहाँ पर आपको चार एग्जाम सिटी भरनी है। आप ध्यान रखिएगा जहाँ पर आपको पहले एग्जाम सिटी चाहिए तो वहीं आप सेलेक्ट करिएगा कि यही मुझे चाहिए, इसलिए पहली जो प्राथमिकता है वो ये है। उसके बाद आप यहाँ से टिक कर लेंगे, घोषणा पत्र को यहाँ से आप टिक कर लेंगे और आगे चलेंगे और यहाँ पर आगे बढ़ाए के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आपका फॉर्म पूरी तरीके से भर चुका है, आप प्रिंट कर सकते हैं या फिर प्रोसीड टू पेमेंट प्रिंट करेंगे। फिर प्रोसीड टू पेमेंट तो आपको करना ही है, पेमेंट तो जैसा कि आपको करना ही पड़ेगा, तो इसलिए आप पेमेंट कर दीजिएगा। ढाई सौ रुपये ओबीसी के लिए, एससी एसटी के लिए और दिव्यांगजनों के लिए, बाकी पाँच सौ रुपये अनरिजर्व के लिए। ये थी पूरी जानकारी हमारे चैनल पर जो कि हमने अपलोड कर दी है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आप लाइक करिएगा और साथ ही ऐसे वीडियोस देखने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ।